Welcome back to CG Shiksha मेडिन साथ जैसा कि हम लोग देख रहे हैं क्लास ट्वेल्व मैथमेटिक्स का हम लोग फिफ्टीन चैप्टर वर्धमान एवं ह्रासमान के बारे में। प्रीवियस वीडियो लेक्चर में हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर एट का सेकंड क्वेश्चन को सॉल्व किए थे। अब उसी का आगे क्वेश्चन नंबर थर्ड के बेस पे हम लोग इस चीज़ को सॉल्व करते हैं। F x equal to six minus nine x minus x square के माध्यम से, ठीक है। तो एफ एक्स के माध्यम से हम लोग इस चीज़ को <clears throat> सॉल्व करते हैं भाई कि ये दोनों किसके अकॉर्डिंग में रहेंगे और ये दोनों किस क्वेश्चन के बेसिस पे रहेंगे। तो f x equal to six minus nine x minus x square के माध्यम से हम लोग इस चीज़ को देख लेते हैं भाई कि ये दोनों किसके किसके बेसिस पे रहेंगे और ये दोनों किस किस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग में भी रहेंगे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के माध्यम से भी हम लोग इस चीज़ को जान सकते हैं भाई कि ये दोनों किसके बेस पे रहेंगे और ये दोनों किस किस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग में भी रहेंगे, ठीक है। तो जिस तरीके से d by d x sine x के बेस पे जानते हैं, साइन एक्स के बेस पे क्या होता है, कॉस एक्स के बेस पे क्या होता है और टेन एक्स के बेस पे हम लोग इस चीज़ को सॉल्व करते हैं। उसी क्वेश्चन के अंतराल में भी हम लोग बाकी क्वेश्चन को भी सॉल्व कर सकते हैं भाई कि f x equal to six minus nine x minus x square के बेसिस पे क्या हो जाएगा, ठीक है। तो f x equal to six minus nine x minus x square के बेस पे हम लोग इस चीज़ को देख सकते हैं। जिस तरीके से हमारे पास ये ये कंटेंट के <coughs> बेस पे रहता है कि d by d x sine x के बेस पे, फिर d by d x cos x के बेस पे, फिर तीसरा d by d x tan x, फिर कॉट एक्स, फिर सेक एक्स, फिर कोसेक एक्स के बेस। चलिए, तो इस क्वेश्चन के अंतराल में भी हम लोग इस चीज़ के माध्यम से हम लोग इस चीज़ को जान सकते हैं कि हमारे पास क्या-क्या कंटेंट रहेंगे और किसके <clears throat> बेसिस में भी रहेंगे, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन के माध्यम से भी हम लोग इस चीज़ को सॉल्व कर लेते हैं भाई कि दोनों किसके बेस पे रहेंगे और किस किस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग में भी रहेंगे, ठीक है। तो चलिए <clears throat> यहाँ से हम लोग इस चीज़ को जान सकते हैं भाई कि हमारे पास क्या-क्या कंटेंट रहेंगे, ए, <clears throat> किसके बेसिस पे रहेंगे। इस क्वेश्चन के माध्यम से भी हम लोग इस चीज़ को सॉल्व कर सकते हैं भाई, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन के बेस पे हम लोग इस चीज़ के माध्यम से हम लोग इस चीज़ को देख सकते हैं भाई कि हमारे पास क्या-क्या कंटेंट रहेंगे और किसके <clears throat> बेसिस पे रहेंगे, ठीक है। तो चलिए उस उस क्वेश्चन के बेस पे भी हम लोग उस क्वेश्चन के हिसाब से भी हम लोग इस चीज़ से जान सकते हैं भाई। तो चलिए यहाँ से हम लोग इस चीज़ को देख लेते हैं भाई कि ये दोनों किसके किसके बेस पे रहेंगे और किस किस क्वेश्चन के <clears throat> अकॉर्डिंग में भी रहेंगे, ठीक है। तो जिस तरीके से d by d x sine x के बेस पे देख सकते हैं, दूसरा d by d x cos x के बेस पे देख सकते हैं, तीसरा d by d x tan x के बेस पे देख सकते हैं, फिर चौथा d by d x cot x के बेस पे देख सकते हैं, फिर पांचवा d by d x सेक एक्स के बेस पे देख सकते हैं, फिर छठवां d by d x cosec x के बेस पे भी देख सकते हैं भाई, ठीक है। तो साइन एक्स के बेस पे क्या हो जाएगा, फिर कॉस एक्स के बेस पे क्या हो जाएगा, फिर टेन एक्स के बेस पे क्या हो जाएगा, फिर कॉट एक्स के बेस पे क्या हो जाएगा, फिर सेक एक्स के बेस पे क्या हो जाएगा, फिर कॉसेक एक्स के बेस पे क्या हो जाएगा। इस चीज़ को भी हम लोग यहाँ से क्या कर सकते हैं, जान सकते हैं भाई, ठीक है, कि साइन के बेस पे क्या होता है, कॉस के बेस पे क्या होता है, टेन के बेस पे क्या होता है, कॉट के बेस पे क्या होता है, सेक के बेसिस पे क्या होता है, कोसेक के बेसिस पे क्या होता है। तो d by d x sine x के बेस पे क्या होता है, फिर d by d x cos x के बेस पे क्या होता है, फिर d by d x tan x के बेसिस पे <clears throat> क्या होता है, फिर d by d x cot x के बेस पे क्या होता है, फिर d by d x sec x के बेस पे क्या होता है, फिर d by d x cosec x के बेसिस पे क्या होता है। इस क्वेश्चन के <clears throat> अंतराल में भी हम लोग इस चीज़ को क्या कर सकते हैं, आसानी से सॉल्व आउट कर सकते हैं भाई, ठीक है, कि ये दोनों किसके किसके बेस पे रहेंगे और किस किस <clears throat> क्वेश्चन के अकॉर्डिंग में भी रहेंगे, ठीक है। तो d by d x sine x के बेस हो जाएगा, d by d x cos x के बेस हो जाएगा, d by d x tan x के बेस हो जाएगा, d by d x cot x के बेस हो जाएगा, d by d x sec x के बेस हो जाएगा, d by d x cosec x के बेस हो जाएगा भाई। तो d by d x sine x के बेस पे देख सकते हैं, फिर d by d x cos x के बेस पे, फिर d by d x tan x के बेस पे देख सकते हैं, फिर d by d x cot x के बेस पे देख सकते हैं, फिर d by d x sec x के बेस पे देख सकते हैं, फिर d by d x cosec x के माध्यम से हम लोग इस चीज़ को जान सकते हैं भाई कि d by d x sine x के बेस पे क्या होता है, फिर d by d x cos x के बेस पे क्या होता है, फिर d by d x tan x के बेस पे क्या होता है, फिर d by d x cot x के बेस पे क्या होता है, फिर d by d x sec x के बेसिस पे क्या होता है, फिर d by d x cosec x के बेस पे क्या होगा। इस क्वेश्चन के माध्यम से भी हम लोग इस चीज़ को क्या कर सकते हैं, क्लियर कर सकते हैं भाई, ठीक है। तो साइन के माध्यम से हम लोग इस चीज़ को क्लियर कर सकते हैं, फिर सेकंड में हम लोग कॉस के माध्यम से क्लियर कर सकते हैं, फिर टेन के माध्यम से क्लियर कर सकते हैं, फिर कॉट के माध्यम से क्लियर कर सकते हैं, फिर सेक के माध्यम से क्लियर कर सकते हैं, फिर <clears throat> कोसेक के माध्यम से क्लियर कर सकते हैं भाई कि साइन के अकॉर्डिंग में क्या होता है, फिर कॉस के बेसिस पे क्या होता है, फिर टेन के अकॉर्डिंग में क्या होता है, फिर कॉट के बेसिस पे क्या होता है, फिर सेक के बेसिस पे क्या होता है, फिर <clears throat> कोसेक के बेसिस पे क्या होता है, ठीक है। तो d by d x sine x के बेस पे हम लोग क्लियर कर सकते हैं, फिर d by d x cos x के बेसिस पे हो जाएगा, फिर d by d x tan x के बेसिस पे हो जाएगा, फिर d by d x cot x के बेसिस पे हो जाएगा, फिर d by d x sec x के बेसिस पे हो जाएगा, फिर d by d x cosec x के बेसिस पे हो जाएगा, ठीक है। तो d by d x sine x के अकॉर्डिंग में क्या होता है, फिर d by d x cos x के बेस पे जान सकते हैं, फिर थर्ड में d by d x tan x के बेस पे जान सकते हैं, फिर d by d x cot x के बेसिस पे जान सकते हैं, फिर d by d x sec x के बेस पे जान सकते हैं, फिर d by d x cosec x के बेसिस पे जान सकते हैं भाई। तो d by d x sine x के अकॉर्डिंग में क्या होता है, फिर d by d x cos x के बेसिस पे क्या होता है, फिर d by d x tan x के बेसिस पे क्या होता है, फिर d by d x cot x के बेसिस पे क्या होता है, फिर d by d x sec x के बेस पे क्या होता है, फिर d by d x cosec x के बेस पे क्या होता है। इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग में भी हम लोग इस चीज़ को ईजिली सॉल्व कर सकते हैं भाई, ठीक है। कि ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के अकॉर्डिंग में क्या होता है, आइडेंटिटीज़ के बेस पे क्या होता है, ये दोनों क्वेश्चन के बेसिस पे भी हमारे पास क्या क्या कंटेंट रहेंगे, ये सारे कंटेंट के अकॉर्डिंग में भी हम लोग इस चीज़ को क्या कर सकते हैं, आसानी से सॉल्व आउट कर सकते हैं भाई, ठीक है। कि दोनों के बेस पे क्या क्या कंटेंट रहेंगे और किसके बेसिस में भी रहेगा, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन के हिसाब से भी हम लोग इस चीज़ को देख लेते हैं भाई कि ये दोनों किसके किसके बेस पे रहेंगे, किस किस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग में रहेंगे। तो d by d x sine x के बेस पे जान सकते हैं, d by d x cos x के बेस पे जान सकते हैं, d by d x tan x के हिसाब से भी हम लोग इस चीज़ को जान सकते हैं भाई कि टेन के बेसिस पे क्या हो जाएगा, और डी बाई डी एक्स हम लोग कॉट के बेसिस पे भी हम लोग इस चीज़ को जान सकते हैं, d by d x sec के बेस पे जान सकते हैं, d by D x cosec के बेसिस पे भी हम लोग इस चीज़ को जान सकते हैं भाई कि दोनों के बेसिस पे क्या क्या कंटेंट रहेगा और ये किसके किसके अकॉर्डिंग में भी रहेगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के माध्यम से भी हम लोग इस चीज़ को क्या कर सकते हैं, आसानी से सॉल्व आउट कर सकते हैं भाई कि दोनों किसके किसके बेस पे रहेंगे और ये दोनों किस किस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग में भी रहेंगे, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन के माध्यम से भी हम लोग इस चीज़ को क्या कर सकते हैं, आसानी से सॉल्व आउट कर सकते हैं भाई ये दोनों के बेसिस पे हमारे पास क्या क्या कंटेंट रहेंगे और ये दोनों के <coughs> बेसिस पे हमारे पास कौन कौन से क्वेश्चन के अकॉर्डिंग में रहेंगे, ठीक है। तो पहला d by d x sine x के बेस पे, दूसरा d by d x cos x के बेस पे, फिर तीसरा d by d x tan x के बेस पे, फिर चौथा d by d x cot x के बेस पे, फिर पांचवा d by d x sec x के बेस पे, फिर d by d x cosec x के बेस पे, ठीक है। तो पहला d by d x sine x के बेस पे जान सकते हैं, फिर दूसरा d by d x cos x के बेस पे जान सकते हैं, फिर तीसरा d by d x tan x के बेस पे जान सकते हैं, फिर चौथा d by d x cot x के बेस पे जान सकते हैं, फिर पांचवा d by d x sec x के बेस पे जान सकते हैं, फिर छठवां d by d x cosec x के बेस पे जान सकते हैं भाई, ठीक है। तो साइन के बेसिस पे क्या होता है, फिर कॉस के बेसिस पे क्या होता है, फिर टेन के बेसिस पे क्या होता है, फिर कॉट के <coughs> बेसिस पे क्या होता है, फिर <coughs> सेक के बेसिस पे क्या होता है, फिर <coughs> कोसेक के बेसिस पे क्या होता है। इस चीज़ के <coughs> माध्यम से भी हम लोग इस चीज़ को क्या कर सकते हैं, आसानी से सॉल्व आउट कर सकते हैं भाई, ठीक है। कि ये दोनों के बेसिस पे क्या क्या कंटेंट रहता है और किसके <clears throat> अकॉर्डिंग में रहता है, ठीक है। तो d by d x sine x के बेस पे जान सकते हैं, फिर d by d x cos x के बेस पे जान सकते हैं, फिर d by d x tan x के बेस पे जान सकते हैं, फिर d by d x cot x के बेस पे जान सकते हैं, फिर d by d x sec x के बेस पे जान सकते हैं, फिर d by d x cosec x के बेस पे जान सकते हैं भाई। तो पहला d by d x sine x के अकॉर्डिंग में रहेगा, फिर दूसरा d by d x cos x के अकॉर्डिंग में रहेगा, फिर तीसरा d by d x tan x के अकॉर्डिंग में रहेगा, फिर चौथा d by d x cot x के अकॉर्डिंग में रहेगा, फिर पांचवा d by d x sec x के अकॉर्डिंग में रहेगा, फिर छठवां d by d x cosec x के अकॉर्डिंग में रहेगा, ठीक है। तो पहला साइन एक्स के बेस पे हम लोग इस वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं, फिर दूसरा में कॉस एक्स के बेसिस पे हम लोग वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं, फिर तीसरा में टेन एक्स के बेसिस पे हम लोग इस वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं, फिर चौथा में कॉट एक्स के बेसिस पे हम लोग इस वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं, फिर पाँचवा में <clears throat> सेक एक्स के बेसिस पे इस वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं, फिर छठवां में कॉसेक एक्स के बेसिस पे हम लोग इस चीज़ को वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं भाई, ठीक है। कि <clears throat> साइन के बेसिस पे क्या हो जाएगा, फिर <clears throat> कॉस के बेसिस पे क्या हो जाएगा, फिर <clears throat> टेन के बेसिस पे क्या हो जाएगा, फिर कॉट के बेसिस पे क्या हो जाएगा, फिर सेक के बेसिस पे क्या हो जाएगा, फिर कॉसेक के बेसिस पे क्या हो जाएगा, ठीक है। तो साइन एक्स के माध्यम से हम लोग इस चीज़ को जान सकते हैं भाई, फिर कॉस एक्स के माध्यम से जान सकते हैं भाई, फिर टेन एक्स के माध्यम से जान सकते हैं भाई, फिर कॉट एक्स के माध्यम से जान सकते हैं भाई, फिर सेक एक्स के माध्यम से जान सकते हैं भाई, फिर <clears throat> कोसेक एक्स के माध्यम से भी हम लोग इस चीज़ को क्लियर कर सकते हैं भाई, ठीक है, कि ये किसके किसके बेसिस पे रहेगा और किस किस क्वेश्चन के एक रोडिंग में भी रहेगा, ठीक है। तो d by d x sine x के बेस पे जान सकते हैं और d by d x cos x के बेस पे और d by d x tan x के बेस पे, d by d x cot x के बेस पे, d by d x sec x के बेस पे हो जाएगा, इस चीज़ को देखेंगे तो। और छठवां नंबर हो जाएगा d by d x cosec x के बेस पे हो जाएगा, ठीक है। तो आपके पास ये अलग अलग कॉन्टेक्ट के हिसाब से भी आ जाएगा, अलग अलग कंटेक्ट के हिसाब से भी आ जाएगा, ठीक है। तो ये कंटेंट के हिसाब से हमारे पास ये कई पार्ट के बेसिस पे रहता है भाई। तो एक लोग ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के बेस पे हम लोग देखते हैं, एक को आइडेंटिटी आइडेंटिटीज़ के बेस पे देखते हैं, एक को हम लोग रेशियो के हिसाब से देखते हैं। तो रेशियो के बेसिस पे भी हमारे पास कई कंटेंट रहते हैं भाई। तो एक को हम लोग रेशियो के बेसिस पे भी हम लोग इस चीज़ को जान सकते हैं भाई कि रेशियो के बेसिस पे क्या क्या कंटेंट हो जाएगा। इसको रेशियो के कंटेंट के अकॉर्डिंग में भी हम लोग इस चीज़ को क्या कर सकते हैं, आसानी से <clears throat> जान सकते हैं भाई, ठीक है, कि ये दोनों किसके किसके बेस पे रहेगा और किस किस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग में भी रहेगा। तो एक को साइन एक्स के बेस पे हम लोग वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं, एक को कॉस एक्स के माध्यम से, एक को टेन एक्स के माध्यम से, एक को <clears throat> कॉट एक्स के माध्यम से, एक को सेक एक्स के माध्यम से, एक को कॉसेक एक्स के माध्यम से, ठीक है। तो d by d x sine x हो जाएगा, फिर d by d x cos x हो जाएगा, फिर d by d x tan x हो जाएगा, फिर d by d x cot x हो जाएगा, फिर d by d x sec x हो जाएगा, फिर d by d x cosec x हो जाएगा, ठीक है। तो पहला d by d x sine x के बेस हो जाएगा, फिर d by d x cos x के बेस हो जाएगा, फिर d by d x tan x के बेस हो जाएगा, फिर d by d x cot x के बेस हो जाएगा, फिर d by d x sec x के बेस हो जाएगा, फिर d by d x cosec x के बेस हो जाएगा। तो पहला d by d x sine x के बेस से हम लोग इस वैल्यू को <clears throat> फाइंड आउट कर लेते हैं भाई। दूसरा d by d x cos x के बेसिस पे हम लोग वैल्यू को फाइंड आउट कर लेते हैं। फिर तीसरा d by d x tan x के बेस पे इस वैल्यू को फाइंड आउट कर लेंगे। फिर चौथा में d by d x cot x के बेस पे इस वैल्यू को फाइंड आउट कर लेंगे। फिर पांचवा d by d x sec x के बेसिस पे वैल्यू को फाइंड आउट कर लेंगे। फिर d by d x cosec x के माध्यम से हम लोग इस वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं भाई, ठीक है, कि ये दोनों किसके किसके <clears throat> बेसिस पे रहेंगे और किस किस क्वेश्चन के अंतराल में रहेंगे। तो d by d x sine x के <clears throat> बेसिस हो जाएगा, d by d x cos x के बेस हो जाएगा, d by d x tan x के बेसिस पे हो जाएगा, d by d x cot x के बेस हो जाएगा, d by d x sec x के बेस हो जाएगा, d by d x cosec x के बेसिस पे हो जाएगा, ठीक है। तो d by d x sine x के बेस पे कर सकते हैं, d by d x cos x के बेसिस पे, D by d x tan x के बेस पे, d by d x cot x के बेस पे, d by d x sec x के बेस पे, d by d x cosec x के बेस पे कर सकते हैं, ठीक है। तो साइन एक्स के बेस पे भी हम लोग इस वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं भाई कि साइन एक्स के बेस पे क्या होता है, फिर कॉस एक्स के बेस पे क्या होता है, फिर टेन एक्स के बेस पे क्या होता है, फिर कॉट एक्स के बेस पे क्या होता है, ठीक है। तो एक को हम लोग साइन के बेस पे कर सकते हैं, एक को कॉस के बेस पे कर सकते हैं, एक को टेन के बेस पे कर सकते हैं, एक को हम लोग कॉट के बेसिस पे भी हम लोग इस चीज़ को कर सकते हैं भाई, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के माध्यम से भी हम लोग इस चीज़ को जान सकते हैं भाई कि ये दोनों किसके किसके <clears throat> बेसिस पे रहेगा और किस किस क्वेश्चन के <clears throat> एक रोडिंग में भी रहेगा, ठीक है। तो पहला साइन एक्स के माध्यम से क्लियर करेंगे, दूसरे को कॉस एक्स के माध्यम से, तीसरे को टेन एक्स के माध्यम से, और चौथे को कॉट एक्स के माध्यम से, और पांचवें को सेक एक्स के माध्यम से, और छठवें को कोसेक एक्स के माध्यम से, ठीक है। <clears throat> तो चलिए <clears throat> क्लियर करते जाते हैं भाई कि हमारे पास ये किसके किसके बेस पे रहेगा। तो साइन एक्स के बेस पे क्या होता है, कॉस एक्स, कॉस एक्स के बेस पे माइनस साइन एक्स होता है, टेन एक्स के बेस पे sec square x, cot x के बेस पे minus cosec square x, sec x के बेस पे sec x into tan x, और कोसेक एक्स के बेस पे minus cosec x into cot x हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन के माध्यम से भी हम लोग इस चीज़ को क्लियर कर सकते हैं कि साइन एक्स इक्वल टू हो जाएगा कॉस एक्स, कॉस एक्स हो जाएगा माइनस साइन एक्स, और टेन एक्स इक्वल टू हो जाएगा sec square x, cot x equal to हो जाएगा माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स, और सेक एक्स इक्वल टू हो जाएगा sec x into tan x, और कॉसेक एक्स इक्वल टू हो जाएगा minus cosec x into cot x हो जाएगा। तो d by d x sine x के बेस पे देखेंगे तो कॉस एक्स, और कॉस एक्स के बेस पे देखेंगे तो माइनस साइन एक्स, और टेन एक्स के बेस पे देखेंगे तो सेक स्क्वायर एक्स, और कॉट एक्स के बेस पे देखेंगे तो माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स, और सेक एक्स के बेस पे देखेंगे तो <clears throat> sec x into tan x, और कोसेक एक्स के बेस पे देखेंगे तो minus cosec x into cot x. तो पहला d by d x sine x के बेस पे कॉस एक्स होता है, फिर second d by d x cos x equal to minus sine x होता है, तीसरा d by d x tan x के बेस पे होता है तो सेक स्क्वायर एक्स होता है, d by d x cot x के बेस पे देखते हैं तो माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स होता है, फिर d by d x sec x के बेस पे देखते हैं तो sec x into tan x हो जाएगा, फिर सिक्स नंबर कोसेक एक्स के बेस पे देखेंगे तो minus cosec x into cot x हो जाएगा। तो d by d x sine x के बेस पे कॉस एक्स होता है, फिर d by d x cos x के बेस पे माइनस साइन एक्स होता है, d by d x tan x के बेस पे देखते हैं तो सेक स्क्वायर एक्स होता है, और कॉट एक्स के बेस पे देखते हैं तो माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स होता है, और सेक एक्स के बेस पे देखते हैं तो sec x into tan x होता है, और कोसेक एक्स के बेस पे देखते हैं तो minus cosec x into cot x होता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के माध्यम से हम लोग इसको भी क्लियर कर सकते हैं भाई, ठीक है, कि साइन एक्स के बेस पे कॉस एक्स होता है, कॉस एक्स के बेस पे साइन एक्स होता है, टेन एक्स के बेस पे सेक स्क्वायर एक्स होता है, कॉट एक्स के बेस पे माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स होता है, सेक एक्स के बेस पे sec x into tan x होता है, <coughs> कोसेक एक्स के बेस पे minus <coughs> cosec x into cot x होता है, ठीक है। तो sine x equal to cos x, cos x equal to minus sine x, tan x equal to sec square x, cot x equal to minus cosec square x, sec x equal to sec x into tan x, cosec x equal to minus cosec x into cot x हो जाएगा, ठीक है। तो साइन एक्स के बेस पे हमारे पास कॉस एक्स हो जाएगा, कॉस एक्स के बेस पे माइनस साइन एक्स हो जाएगा, टेन एक्स के बेस पे सेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा, कॉट एक्स के बेस पे माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा, सेक एक्स के बेस पे sec x into tan x हो जाएगा, कोसेक एक्स के बेस पे minus cosec x into cot x हो जाएगा। तो sine x equal to cos x हो जाएगा, cos x equal to minus sine x हो जाएगा, tan x equal to sec square x हो जाएगा, cot x equal to minus cosec square x हो जाएगा, sec x equal to sec x into tan x हो जाएगा, cosec x equal to minus cosec x into cot x हो जाएगा, ठीक है। तो एक को साइन एक्स के बेस पे जान सकते हैं भाई कि साइन एक्स के बेसिस पे क्या होता है, फिर एक को जान सकते हैं कॉस एक्स के बेसिस पे क्या होता है। तो sine x equal to cos x हो जाएगा, cos x equal to minus sine x हो जाएगा, tan x equal to sec square x हो जाएगा, और cot x equal to minus cosec square x हो जाएगा, और sec x equal to sec x into tan x हो जाएगा, और cosec x equal to minus cosec x into cot x हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से फार्मूला के बेस पे हम लोग इस चीज़ को भी यहाँ से क्लियर <clears throat> कर सकते हैं भाई कि ये किसके बेसिस पे हैं और ये किसके अकॉर्डिंग में भी है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के माध्यम से भी हम लोग इस चीज़ को क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ से देखते हैं <clears throat> d by d x sine x equal to cos x होता है, d by d x cos x equal to minus sine x होता है, d by d x tan x equal to sec square x होता है, d by d x cot x equal to minus cosec square x होता है, d by d x sec x equal to sec x into tan x होता है, d by d x cosec x equal to minus cosec x into cot x होता है। तो d by d x sine x के बेस पे कॉस एक्स होता है, d by d x cos x के बेस पे माइनस साइन एक्स होता है, d by d x tan x के बेस पे सेक स्क्वायर एक्स होता है, d by d x cot x के बेस पे माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स होता है, d by d x sec x के बेस पे sec x into tan x होता है, d by d x cosec x के बेस पे minus cosec x into cot x होता है। तो पहला d by d x sine x equal to cos x हो जाएगा, d by d x cos x equal to minus sine x हो जाएगा, d by d x tan x equal to sec square x हो जाएगा, d by d x cot x equal to minus cosec square x हो जाएगा, d by d x sec x equal to sec x into tan x हो जाएगा, d by d x cosec x equal to minus cosec x into cot x हो जाएगा, ठीक है।
तो जितने भी सी फैमिली वाले हैं भाई, जितने भी हमारे पास सी फैमिली वाले हैं, जैसे कि सी फैमिली के अंतर्गत में ये आ रहा है कॉस एक्स, ये आ रहा है कॉट एक्स और ये आ रहा है <clears throat> cosec x, ठीक है। तो ये आप लोगों का नेगेटिव चार्ज रहते हैं। D by d x cos x equal to minus sine x, d by d x cot x equal to minus cosec square x, d by d x minus cosec x, cosec x equal to minus cosec x into cot x हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग इस चीज़ को भी क्लियर कर सकते हैं भाई कि d by d x sine x equal to cos x और cos x equal to minus sine x, tan x equal to sec square x, cot x equal to minus cosec square x और sec x equal to sec x into tan x और cosec x equal to minus cosec x into cot x हो जाएगा, ठीक है। तो d by d x sine x equal to cos x, d by d x cos x equal to minus sine x, d by d x tan x equal to sec square x, d by d x cot x equal to minus cosec square x, d by d x sec x equal to sec x into tan x, d by d x cosec x equal to minus cosec x into cot x हो जाएगा। तो एक को साइन के बेस पे क्लियर कर सकते हैं, एक को हम लोग कॉस के बेस पे कर सकते हैं, ठीक है। कि साइन के बेसिस पे क्या होता है, कॉस के बेसिस पे क्या होता है। तो साइन के बेस पे कॉस होता है, कॉस के बेस पे साइन होता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के माध्यम से भी आप लोग इस चीज़ को क्लियर कर सकते हैं भाई। टेन के माध्यम से सेक स्क्वायर एक्स होता है, तो इस क्वेश्चन के माध्यम से भी आप लोग इस चीज़ को क्या कर सकते हैं, <clears throat> सॉल्व आउट कर सकते हैं भाई कि ये दोनों किसके रिकॉर्डिंग में रहेंगे और किस किस क्वेश्चन के बेसिस में भी रहेंगे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के माध्यम से भी आप लोग इस चीज़ को क्या कर सकते हैं, आसानी से सॉल्व आउट कर सकते हैं भाई कि ये दोनों किसके बेस पे रहेंगे और ये दोनों किस किस क्वेश्चन के एक रोडिंग में भी रहेंगे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के माध्यम से भी हम लोग इस चीज़ को जान सकते हैं भाई कि ये दोनों किसके बेसिस पे रहेंगे और ये दोनों किस किस क्वेश्चन के एक रोडिंग में भी रहेंगे, ठीक है। तो एक को हम लोग साइन के माध्यम से क्लियर कर सकते हैं, एक को कॉस के माध्यम से क्लियर <clears throat> कर सकते हैं, ठीक है। तो d by d x sine x equal to cos x, d by d x cos x equal to minus sine x, d by d x tan x equal to sec square x, d by d x cot x equal to minus cosec square x, d by d x sec x equal to sec x into tan x, d by d x cosec x equal to minus cosec x into cot x. तो d by d x sine x equal to cos x, d by d x cos x equal to minus sine x, d by d x tan x equal to sec square x, d by d x cot x equal to minus cosec square x, d by d x sec x equal to sec x into tan x, d by d x cosec x equal to minus cosec x into cot x, d by d x sin x equal to cos x, d by d x cos x equal to minus sin x, d by d x tan x equal to sec square x, d by d x cot x equal to minus cosec square x, d by d x sec x equal to sec x into tan x, d by d x cosec x equal to minus cosec x into cot x हो जाएगा, ठीक है। तो d by d x sin x equal to cos x, d by d x cos x equal to minus sin x, d by d x tan x equal to sec square x, d by d x cot x equal to minus cosec square x, d by d x sec x equal to sec x into tan x, d by d x cosec x equal to minus cosec x into cot x हो जाएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के <clears throat> माध्यम से भी हम लोग इस चीज़ को <clears throat> यहाँ से जान सकते हैं भाई, ठीक है। और एक और होता है d by d x x power n, फिर d by d x e to the power x, d by d x a to the power x, d by d x log x, d by d x के बेस हो जाएगा, d by d x x power n, d by d x e to the power x, d by d x a to the power x, d by d x log x, d by d x c के बेस पे हो जाएगा। तो यहाँ से भी हम लोग इस चीज़ को क्लियर कर सकते हैं भाई कि d by d x x power n के बेस पे क्या होता है, d by d x e to the power x के बेस पे क्या होता है, d by d x a to the power x के बेस पे क्या होता है, d by d x log x के बेस पे क्या होता है, d by d x c के बेसिस पे क्या होता है, ठीक है। तो d by d x x power n के बेस पे क्या हो जाएगा, d by d x e to the power x के बेस पे क्या होगा, d by d x a to the power x के बेस पे क्या हो जाएगा, d by d x log x के बेस पे क्या हो जाएगा, d by d x c के बेस पे क्या हो जाएगा, ठीक है। तो d by d x x power n, d by d x e to the power x, d by d x a to the power x के बेस से जान सकते हैं हमारे पास ये <clears throat> किसके <clears throat> अकॉर्डिंग में रहेगा, ठीक है। और d by d x x power n, d by d x e to the power x, d by d x a to the power x, d by d x log x, d by d x c के बेस पे हो जाएगा भाई। और d by d x x power n हो जाएगा, d by d x e to the power x हो जाएगा, d by d x a to the power x हो जाएगा, d by d x log x हो जाएगा, d by d x c के बेस हो जाएगा। तो एक्स पावर एन के बेसिस पे रहेगा, तो यहाँ पर आ जाएगा n x n n x n x to the power n minus one, e to the power x रहेगा तो e to the power x हो जाएगा, ए टू the power x रहेगा तो a to the power x log a, और लॉग एक्स रहेगा तो वन बाई एक्स, सी रहेगा तो जीरो। तो d by d x x power n रहेगा तो n x to the power n minus one, d by d x x के पावर एन रहेगा तो n x n x to the power n minus one, d by d x e to the power x रहेगा तो e to the power x हो जाएगा, d by d x a to the power x रहेगा तो a to the power x log a, d by d x log x रहेगा तो one by x, d by d x c रहेगा तो जीरो हो जाएगा। तो d by d x x power n रहेगा तो n x to the power n minus one, d by d x E to the power x रहेगा तो e to the power x हो जाएगा, d by d x a to the power x रहेगा तो a to the power x log a, d by d x log x रहेगा तो one by x, d by d x c रहेगा तो जीरो, तो d by d x x power n रहेगा तो n x to the power n minus one, d by d x e to the power x रहेगा तो e to the power x हो जाएगा, d by d x a to the power x रहेगा तो a to the power x log a, d by d x log x रहेगा तो वन बाई एक्स हो जाएगा। तो d by d x x power n equal to हो जाएगा n x to the power n minus one, d by d x e to the power x रहेगा तो e to the power x, d by d x a to the power x रहेगा तो a to the power x log a, d by d x log x रहेगा तो one by x, d by d x c रहेगा तो zero, d by d x x power n equal to n x to the power n minus one, d by d x e to the power x रहेगा तो e to the power x, d by d x a to the power x रहेगा तो a to the power x log a, d by d x log x रहेगा तो one by x, d by d x c रहेगा तो zero, d by d x sine x रहेगा तो cos x, d by d x cos x रहेगा तो minus sine x, d by d x tan x रहेगा तो sec square x, d by d x cot x रहेगा तो minus cosec square x, d by d x sec x रहेगा तो sec x into tan x, d by d x cosec x रहेगा तो minus cosec x into cot x रहेगा, ठीक है। तो एक नेगेटिव चार्ज के बेस पे है। जितने भी हमारे पास सी फैमिली हैं सभी नेगेटिव चार्ज के बेस पे होते हैं, ठीक है। तो सी फैमिली के बेस पे भी आप लोग इस चीज़ को जान सकते हैं भाई कि सी फैमिली के अकॉर्डिंग में आपके पास क्या क्या कंटेंट रहेंगे और ये किसके किसके <clears throat> बेसिस में भी रहेंगे, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन के हिसाब से भी आप लोग इस चीज़ को जान सकते हैं कि एक्स के पावर <clears throat> एन के बेसिस में भी आपके पास क्या क्या कंटेंट रहेंगे, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन के माध्यम से हम लोग इस चीज़ को देखते हैं भाई कि ये दोनों <clears throat> किसके बेस पे है और किस किस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग में भी है, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन के बेसिस पे भी हम लोग इस चीज़ को जान लेते हैं भाई कि ये दोनों किसके अकॉर्डिंग में हैं और ये दोनों किसके किसके <clears throat> बेसिस में भी है, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन के माध्यम से हम लोग इस चीज़ को सॉल्व कर लेते हैं भाई कि ये दोनों किसके किसके बेसिस पे है और किस किस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग में भी है, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन के बेसिस पे भी हम लोग इस चीज़ को सॉल्व आउट कर लेते हैं भाई कि दोनों <clears throat> किस किस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग में है और किस किस क्वेश्चन के बेसिस में भी है, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन के माध्यम से सॉल्व करते हुए चल लेते हैं भाई हमारे पास क्या क्या कंटेंट आएंगे और किसके किसके <clears throat> बेसिस में भी आएंगे, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन के माध्यम से हम लोग इस चीज़ को सॉल्व करते हैं भाई कि हमारे पास क्या क्या कंटेंट आएंगे और किसके <clears throat> अकॉर्डिंग में भी आएंगे, ठीक है। <clears throat> तो एक्स पावर एन के बेस पे हमारे पास होता है n x to the power n minus one और d by d x e to the power x equal to e to the power x d by d x A to the power x equal to a to the power x log a d by d x log x equal to one by x d by d x c equal to zero, d by d x x power n equal to n x to the power n minus one, d by d x e to the power x equal to e to the power x d by d x a to the power x equal to a to the power x log a d by d x log x equal to one by x d by d x c equal to zero, d by d x sin x equal to cos x d by d x cos x equal to minus sin x d by d x tan x equal to sec square x d by dx cot x equal to minus cosec square x d by dx sec x equal to sec x into tan x d by dx cosec x equal to minus cosec x into cot x। तो d by dx x power n equal to nx to the power n minus 1 d by dx e to the power x equal to e to the power x d by dx a to the power x equal to a to the power x log a d by dx log x equal to 1 by x d by dx c equal to 0 d by dx sin x equal to cos x d by dx cos x equal to minus sin x d by dx tan x equal to sec square x d by dx cot x equal to minus cosec square x d by dx sec x equal to sec x into tan x d by dx cosec x equal to minus cosec x into cot x d by dx x power n equal to nx to the power n minus 1 d by dx e to the power x equal to e to the power x d by dx a to the power x equal to a to the power x log a d by dx log x equal to 1 by x d by dx c equal to 0 d by dx sin x equal to cos x d by dx cos x equal to minus sin x d by dx tan x equal to sec square x d by dx cot x equal to minus cosec square x d by dx sec x equal to sec x into tan x d by dx cosec x equal to minus cosec x into cot x के बेसिस पे आपके पास ये हो जाएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के माध्यम से भी हम लोग इस चीज़ को क्या कर सकते हैं भाई, सॉल्व कर सकते हैं। हमारे पास दिया है दिया है एफ एक्स के बेस पे हमारे पास six minus nine x minus x square, तो यहाँ से हमारे पास एफ डैश एक्स हो जाएगा, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा d by d x six minus nine x minus x square, यहाँ हो जाएगा f dash x equal to यहाँ पर हो जाएगा डी बाई डी एक्स हो जाएगा, ये सिक्स हो जाएगा minus d by d x nine x minus d by d x x square हो जाएगा, ठीक है। F dash x equal to हो जाएगा ये जीरो माइनस नाइन हो जाएगा और ये डी बाई डी एक्स ये हो जाएगा एक्स और ये माइनस हो जाएगा टू एक्स के बेस पे हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हो जाएगा f dash x equal to हो जाएगा minus nine minus two x हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से एफ डैश एक्स का वैल्यू हो जाएगा माइनस नाइन और माइनस टू एक्स के बेसिस माइनस कॉमन हो जाएगा तो नाइन प्लस टू एक्स के बेसिस पे हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर पहला देखेंगे तो पहला आप लोगों का माइनस इन्फिनिटिव और नाइन के बेसिस पे रहेगा, और एक को देखेंगे तो माइनस नाइन और एक इन्फिनिटिव के बेसिस पे रहेगा, ठीक है, टू बाई नाइन के बेसिस पे रहेगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के बेसिस पे हम लोग इस चीज़ को देख सकते हैं भाई, यहाँ से ले सकते हैं f dash x equal to zero के बेस पे, चूँकि f dash x equal to zero के बेस पे लेंगे तो हमारे पास ये क्या हो जाएगा, minus nine minus two x equal to zero हो जाएगा। तो यहाँ से हो जाएगा minus nine equal to two x हो जाएगा, इसलिए एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, माइनस नाइन बाई टू हो जाएगा, ये माइनस नाइन बाई टू के बेसिस पे हो जाएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के माध्यम से भी हम लोग इस चीज़ को क्या कर सकते हैं, आसानी से सॉल्व आउट कर सकते हैं भाई कि ये दोनों किसके किसके बेसिस पे रहेंगे और ये दोनों किस किस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग में भी रहेंगे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के माध्यम से भी आप लोग इस चीज़ को क्या कर सकते हैं भाई, आसानी से सॉल्व आउट कर सकते हैं भाई, ठीक है, कि ये दोनों किसके बेस पे रहेंगे और ये दोनों किस किस क्वेश्चन के <clears throat> अकॉर्डिंग में भी रहेंगे, ठीक है। इसलिए पहला क्या हो जाएगा, पहला अंतराल में देखेंगे तो माइनस इन्फिनिटिव और नाइन बाई टू हो जाएगा, इसलिए माइनस इन्फिनिटिव और ये हो जाएगा आप लोगों का minus nine plus two x हो जाएगा और ये हो जाएगा नाइन बाई टू के बेस पे, और दूसरा हो जाएगा यहाँ पर माइनस नाइन बाई टू हो जाएगा और ये इन्फिनिटिव के बेस पे हो जाएगा, मतलब माइनस नाइन बाई टू और ये हो जाएगा आप लोगों का minus nine plus two x और ये हो जाएगा आप लोगों का इन्फिनिटिव। ये में इसमें हम निरंतर आप लोगों का वर्धमान होता है, इसमें निरंतर आप लोगों का वर्धमान होता है और इसमें निरंतर आप लोगों का ह्रासमान होता है, ठीक है। ये ह्रासमान के बेस पे है, ये आप लोगों का वर्धमान के बेस पे है, ठीक है। तो एक को वर्धमान के बेस पे देख लेते हैं, एक को हम लोग निरंतर ह्रासमान के बेस पे देख लेते हैं, ठीक है। तो एक निरंतर वर्धमान के बेस पे हो जाएगा, एक निरंतर ह्रासमान के बेसिस पे हो जाएगा, ठीक है। तो निरंतर <clears throat> वर्धमान और निरंतर ह्रासमान के बेस पे हो जाएगा भाई, ठीक है। तो निरंतर वर्धमान के बेस पे हो जाएगा और निरंतर ह्रासमान के बेस पे हो जाएगा। हमारे पास क्या क्या कंटेंट रहेंगे और किसके किसके बेसिस पे रहेगा, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन के माध्यम से भी हम लोग इस चीज़ को क्या कर सकते हैं, आसानी से सॉल्व आउट कर सकते हैं भाई कि ये दोनों किसके किसके बेसिस पे रहेगा और किस किस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग में भी रहेगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के माध्यम से भी हम लोग इस क्वेश्चन नंबर थर्ड को क्या कर सकते हैं, क्लियर कर सकते हैं भाई कि ये दोनों किसके बेस पे रहेंगे और ये दोनों किस किस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग में भी रहेंगे, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन के माध्यम से भी हम लोग इस चीज़ को क्लियर कर सकते हैं भाई कि ये दोनों किसके किसके बेस पे रहेंगे और किस किस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग में रहेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड के बेस पे आप लोगों का ये क्लियर होता है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड के बेस पे हम लोग इस चीज़ को जान सकते हैं कि f x equal to six minus nine x minus x square होता है। तो इतने में आप लोग ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है। इसका आगे का कंटेंट को हम लोग नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में क्लियर करते हैं।